हेलो फ्रेंड, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे और आपकी एग्जाम बहुत सारे लोगों की शानदार जा रही है और कुछ लोगों की एग्जाम आने वाली है। तो उस एग्जाम में जो मध्य प्रदेश से प्रश्न बन रहे हैं वो पर्यटन से हर एक पेपर में एक या दो क्वेश्चन बन रहे हैं, इसलिए मैंने दो पार्ट में आपका पर्यटन कवर करवाने की कोशिश करी। आज का अगर आप पार्ट देख लोगे तो पर्यटन से अगर क्वेश्चन आ रहा है, पर्यटन से जो क्वेश्चन आ रहा है वो आपसे जरूर बनेगा, ठीक है। तो मध्य प्रदेश बुलेटिन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अजय शर्मा। आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मध्य प्रदेश के इंपॉर्टेंट मकबरे एवं समाधियाँ। मकबरे एवं समाधियों के बारे में बात करेंगे, जल्दी से देख लीजिए। हुसंग शाह का मकबरा। दोस्तों अगर हुसंग शाह की बात किया जाए, हुसंग शाह का मकबरा कहां पर है? ये मांडू धार में है, आपको याद रखना है। हुसंग शाह का मकबरा कहां पर है? मांडू धार में है। यहां पर हुसंग शाह का मकबरा स्थित है, जो कि पर्शियन कला का नमूना, जो कि पर्शियन कला का एक नमूना है। भारत में संगमरमर की प्रथम इमारत है। स्टार वाला क्वेश्चन है कि पूरे भारत में पहली बनने वाली संगमरमर से जो इमारत है वो हुसंग शाह का मकबरा ही है। इसी से प्रेरणा पाकर, इसी से प्रेरणा पाकर हमारा ताजमहल बना। फिर बात करेंगे नवाब हसन सिद्दीकी का मकबरा। तो नवाब हसन सिद्दीकी का मकबरा भोपाल में है और संगमरमर से बनी यह इमारत स्थापित कला का एक सुंदर नमूना है। ये भी संगमरमर से बनी है और सुंदर नमूना है, ध्यान रखिएगा। तानसेन का मकबरा कहां पर है दोस्तों? ग्वालियर में है। तानसेन का जो मकबरा है कहां पर है? ग्वालियर में है। उनके गुरु मोहम्मद गौस का मकबरा भी कहां पर है? ग्वालियर में। दोनों ध्यान रखिएगा, तानसेन और मोहम्मद गौस का मकबरा कहां पर है? ग्वालियर में। पचपन वर्ग मीटर में फैला हुआ मकबरा प्रदेश का सबसे बड़ा मकबरा है। अगर पूछा जाए मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मकबरा कौन सा है? तानसेन का। मुगल स्थापत्य कला का एक सुंदर उदाहरण है। तानसेन के गुरु जो एक सिद्ध पीर समझ थे, उन्हीं का वही है मोहम्मद गौस। रानी दुर्गावती की समाधि यह है बरेला गांव जबलपुर, ग्राम बरेला, ध्यान रखिएगा, ग्राम बरेला में रानी दुर्गावती की समाधि है। कहां पर? जबलपुर में है। गोंडवाना की प्रसिद्ध सहायिका थी। तो रानी दुर्गावती की भैया समाधि कहां पर है? ग्राम बरेला जबलपुर, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूरा टेबल फॉर्म में कंटेंट आपको देने का प्रयास किया है, जहां से आपको हर एक चीज याद रहे। महारानी लक्ष्मीबाई की बात करेंगे, ग्वालियर में फूलबाग में इनकी समाधि है। अठारह सौ सत्तावन की महत्वपूर्ण वीरांगना थी ग्वालियर में, ध्यान रखिएगा। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहां पर है? ग्वालियर में। महारानी सांख्या राजे सिंधिया की समाधि शिवपुरी में है। यह समाधि आगरा के ताजमहल के समान सुंदर इमारत है। तो आगरा के ताजमहल के समान सुंदर इमारत कौन सी है? महारानी संख्या राजे सिंधिया की समाधि शिवपुरी में है। रानी अवंतीबाई की समाधि मंडला में पड़ती है दोस्तों, यह गढ़ मंडला की शासिका थी। झलकारी बाई की समाधि कहां पर है? ग्वालियर में है। झलकारी बाई रानी लक्ष्मीबाई की अंगरक्षिका थी, रानी लक्ष्मीबाई की अंगरक्षिका या सहायिका थी। रानी लक्ष्मीबाई जैसी है जुड़वा थी, मतलब बेहरूपिया लगती थी, दोनों एक जैसी लगती थी। गिरधारी बाई, ठीक है, गिरधारी बाई मंडला में इनकी समाधि है और गढ़ मंडला की शासिका रानी अवंतीबाई की सहायिका थी। तो रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर, रानी अवंतीबाई की समाधि मंडला, झलकारी बाई की समाधि ग्वालियर। देखिए लक्ष्मीबाई की अंगरक्षिका थी, दोनों की पास पास में बनी है और अवंती बाई की और गिरधारी बाई की समाधि पास पास में बनी है, या एक ही जगह पे बनी मंडला में। इसके बाद देखेंगे हम लोग उदयगिरी की गुफाएँ। अब हम लोग देखेंगे प्रमुख गुफाएँ। उदयगिरी की गुफाएँ विदिशा में है भैया, विदिशा में, ठीक है। उदयगिरी की 20 गुफाएँ हैं। कितनी गुफाएँ? 20 गुफाएँ हैं। एक नंबर की गुफा और 20 नंबर की गुफा जैन धर्म से संबंधित है। पहली गुफा और 20वीं गुफा जैन धर्म से संबंधित है, याद रखिएगा। पांचवी गुफा में विष्णु भगवान की वराह अवतार की विशाल प्रतिमा लगी हुई है। चौथी और पांचवी शताब्दी की ये गुफाएँ गुप्त काल की गुफाएँ। उदयगिरी की गुफाएँ जो है गुप्त काल की गुफाएँ, ध्यान रखिएगा। भर्तृहरि की गुफाएँ उज्जैन के समीप है, मान लीजिए उज्जैन में है। ये परमार वंश के राजाओं ने ग्यारहवीं शताब्दी में बनवाई थी। गुफाओं में सभी चित्र रंगीन है। भर्तृहरि की गुफाओं में सभी जो चित्र है वो कैसे हैं? रंगीन है। परमार वंश के राजाओं ने बनवाया था। उदयगिरी की गुफाएँ गुप्त राजाओं ने बनवाई थी। बाघ की गुफाएँ इंदौर से 155 किलोमीटर दूर धार में, धार डिस्ट्रिक्ट में आपको बाघ की गुफाएँ देखने को मिलेंगी। ये पाँच गुफाएँ हैं कलात्मक भित्ति चित्रों से युक्त विंध्याचल पहाड़ियों पर पाँच से सातवीं शताब्दी के निर्मित बौद्ध विहार और बौद्ध चित्र आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। पाँच गुफाएँ यहाँ पर बाघ की गुफाएँ धार में। भीमबेटका की गुफाएँ अब्दुल्लागंज रायसेन में आपको देखने को मिलेंगी। भीम बेटिकाओं की खोज बाकड़कर जी ने की थी। भीमबेटका विश्व का सबसे बड़ा गुफा समूह है। यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर 2003 में शामिल किया। गुफाएँ शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है। ये पाषाणकालीन युगीन मानव द्वारा निर्मित भीति गुफा है जहां पर दीवारों पर चित्र बने हुए हैं। तो भीमबेटका की गुफाओं की खोज बाकड़कर ने की थी। विश्व की सबसे बड़ी गुफा समूह है। 2003 में विश्व धरोहर में शामिल हुई है। याद रखिएगा, रायसेन के अब्दुल्लागंज में मिलेंगी। पांडव की गुफाएं पचमढ़ी होशंगाबाद में देखने को मिलेंगी। पांडव लोगों के यहाँ अज्ञातवास गुजारा था, ये याद रखिएगा। आगे बात करेंगे मारा की गुफाएं, ये सिंगरौली में देखने को मिलेंगे। देखो सींग मारा, किसी बैल ने सींग मारा तो मारा की गुफाएं कहां पर है? सिंगरौली में है, या बौद्धकालीन गुफाएं हैं। शंकराचार्य की गुफाएं, शंकराचार्य की गुफाएं, शंकराचार्य की सबसे ऊंची प्रतिमा भी मध्य प्रदेश में बनने वाली है। कहां पर? ओमकारेश्वर खंडवा में, ठीक है। शंकराचार्य ने इन गुफाओं में रहकर शिव की आराधना की थी। बिलोबा की गुफाएं, बिलैया बिलोबा कहां मिलेंगी? ग्वालियर में। बिलोबा की गुफाएं कहां पर है? ग्वालियर में है। इनका निर्माण ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में शैलकृत शैव प्रतिमाएं हैं ये। मृगेंद्रनाथ की गुफाएं, मृगेंद्रनाथ, मृगेंद्रनाथ और भीमबेटका की गुफाएं रायसेन में ही है। रायसेन के पाटनी गांव में स्थित है। ये वर्ष 2009 में विभाग द्वारा खो गई थी, खोज की गई थी। ये गुफाएं भीमबेटका की गुफाओं के समान ही है, ठीक है। जैन धर्म से संबंधित है, याद रखिएगा।
इसके बाद बात करेंगे मंदिर, अद्भुत मंदिर, मध्य प्रदेश के अद्भुत मंदिर कहां पर है? पूछा जाए महाकाल का मंदिर कहां पर? उज्जैन, क्षिप्रा नदी के किनारे। भगवान शंकर के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग, हर 12 साल में यहाँ पर कुंभ का मेला लगता है। शारदा माता का मंदिर मैहर सतना में है। मंगलनाथ का मंदिर उज्जैन में है। बाबा बैजनाथ का मंदिर याद रखिएगा, बाबा बैजनाथ का मंदिर आगर में है। पशुपतिनाथ का मंदिर मंदसौर शिवना नदी के तट पर है। इसके बाद देखिए सूर मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट, लश्कर ग्वालियर एवं रहेली सागर, दो जगहों पे सूर मंदिर है। मध्य प्रदेश में दो जगहों पे सूर मंदिर है, एक तो लश्कर यानी कि ग्वालियर में है, दूसरा रहेली यानी कि सागर जिले ओरछा में है। ठीक है, रहेली सागर ओरछा में देखने को मिलेगा। लक्ष्मी नारायण मंदिर कहां पे मिलेगा? ओरछा में। गोलकी मठ, गोल की मठ कहां पे मिलेगा? जबलपुर में। भोजपुर का शिव मंदिर भोजपुर बेतवा नदी के किनारे रायसेन में देखने को मिलेगा, रायसेन डिस्ट्रिक्ट। कांच मंदिर हुकुमचंद ने बनवाया था इंदौर में, हुकुमचंद सेठ ने कांच मंदिर बनवाया था जो कहां पर है? इंदौर में है। इसके बाद देखिएगा अब हम बात करेंगे जैन मंदिरों की। पावागिरी में उन मंदिर कहां पर है? खरगोन में है। गोमटगिरी का मंदिर कहां पर है? इंदौर में है। पुष्पगिरी कहां पर पड़ता है? देवास में। पापोराजी बहुत इंपॉर्टेंट है, पापोराजी पंपापुर टीकमगढ़ में है। पापोराजी जैन मंदिर कहां पर है? पंपापुर टीकमगढ़ में। बावन गजा, बावन गजा बड़वानी में ऋषभ देव की बहत्तर फीट ऊंची प्रतिमा बनाई गई है, ऋषभ देव की, ध्यान रखिएगा, बावन गजा बड़वानी। सोनगिरी कहां पर मिलेगा? दतिया में 108 मंदिर है, 108 जैनों के मंदिर है। मुक्तागिरी कहां पर है? बैतूल में है। और मंगलगिरी कहां पे है? सागर में। मंगल मंगल हो जाएगा भाई, सागर जाओगे। मंगलगिरी सागर, मुक्तागिरी बैतूल। ठीक है, पावागिरी कहां पर है? खरगोन, गोमटगिरी इंदौर, पुष्पगिरी देवास, पापोराजी पंपापुर टीकमगढ़। बावन गजा कहां पे? बड़वानी। सोनगिरी कहां पर है? दतिया में, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे जैन मंदिर और भी है, सॉरी चर्च की बात करेंगे। ठीक है, चर्च की बात करेंगे। व्हाइट चर्च कहां पर है दोस्तों? इंदौर में है। कैथेड्रल चर्च कहां पर है? जबलपुर में, ये याद रखिएगा। कैथेड्रल चर्च कहां पर है? जबलपुर में है। रेड चर्च कहां पर है? इंदौर में। तो लाल चर्च यानी व्हाइट चर्च और रेड चर्च दोनों कहां पर? इंदौर में है। और पचमढ़ी चर्च कहां पर है? पचमढ़ी में। पचमढ़ी चर्च कहां पर है? पचमढ़ी में, याद रखिएगा। ठीक है, अब बात करेंगे हम लोग राजमहलों के बारे में। देखिए मोती महल राजा जीवाजी राव कलात्मक महल है। मोती महल कहां पे देखने को मिलेगा आपको? मोती महल ग्वालियर में देखने को मिलेगा। गुजरी महल, गुजरी महल राजा मानसिंह तोमर ने अपनी अपनी पत्नी मृगनयनी के लिए ग्वालियर के किले में निर्माण करवाया था। ठीक है, गुजरी जाति के ग्वालियर दुर्ग में निर्मित है। जय विलास महल जीवाजी राव सिंधिया ने निवास पश्चात नमूने का निर्मित है। ग्वालियर में है। जयविलास पैलेस कहाँ पर है? ग्वालियर में जीवाजी राव सिंधिया ने बनवाया था। मदन महल जबलपुर के समीप बारह सौ में गोंड राजा मदन शाह के द्वारा बनवाया गया था। मोती महल रामनगर मंडला में है, ठीक है, गोंड नरेश हृदय शाह के द्वारा बनवाया गया था। अमन पाल का महल अजयगढ़ के दुर्ग अजय पाल के द्वारा बनवाया गया था। बघेलियन महल कहाँ पर है? बहुत इंपॉर्टेंट है। मोती महल मंडला में है और बघेलियन महल भी कहाँ पर है? नर्मदा नदी के तट पर आपको मंडला में ही देखने को मिलेगा बघेलियन महल, ठीक है। गुजरी महल, जयविलास महल, मोती महल, ये सब कहाँ पर है? ग्वालियर में है। मदन महल जबलपुर में है, मोती महल एक जबलपुर में, मोती महल बहुत सारी जगह है, मोती महल एक भोपाल में भी, तो टेंशन नहीं लेना, अलग अलग राजाओं ने अलग अलग जगह बनाया गया है। अमन पाल का महल कहाँ पे है? अजय पाल के द्वारा आठवीं शताब्दी में निर्मित कराया गया था। इसके बाद देखिए नौखंडा महल, नौखंडा महल कहाँ पे? चंदेरी में पूछा जाता है। चंदेरी में प्रतिहार नरेश राजा कीर्तिपाल के द्वारा बनवाया गया था। हवा महल भी चंदेरी में है। इत्रदार महल रायसेन के दुर्ग, दुर्ग में है। रायसेन का दुर्ग राजा राजवसंती ने बनवाया था। बादल महल रायसेन के दुर्ग में ही राजा राजवसंती के द्वारा बनवाया गया था। रोहित महल ये भी रायसेन में है। राम मंदिर, राज मंदिर या राम मंदिर ओरछा दुर्ग के समीप बेतवा नदी के द्वीप पर राजा वीर सिंह जूदेव के द्वारा बनवाया गया था। जहांगीर महल ओरछा दुर्ग में जहांगीर महल का निर्माण करवाया गया था, ध्यान रखिएगा। वीर सिंह बुंदेला के द्वारा अपने मित्र जहांगीर के लिए बनवाया गया था जहांगीर महल, कहां पर? ओरछा में। अब देखिए रानी रूपमती महल रेवाकुंड झील के समीप मांडू में तीन किलोमीटर दूर स्थित बाज बहादुर की प्रिय रानी रूपमती के लिए बनवाया गया था, ठीक है। हिंडोला महल ये भी मांडू में है। जहाज महल मांडू में है। असरफी महल ध्यान रखिएगा, असरफी महल भी कहां पर है? मांडू में है, ठीक है। संगमरमर से बना हुआ है ये। आगरा के ताजमहल बनाने के पूर्व शाहजहां ने अपने कारीगरों को यहाँ कला का अध्ययन करने के लिए पहुंचाया था। इस महल में दशमिक की मस्जिद के नमूने में एक मस्जिद देखने को मिल, मस्जिद जैसा लगता है। दाई का महल, दाई का महल भी कहाँ पर है? दाई का महल और देखो नीलकंठ महादेव मंदिर यहीं पर है। मांडू में महत्वपूर्ण कलाकृति सम्राट अकबर के खान देश में विजय के बाद आगरा के प्रस्थान के पश्चात यहाँ पर विश्राम किया था और यहाँ एक नीलकंठ मंदिर भी है दाई के महल के पास। खरबूजा महल कहाँ पर है? धार में है। खरबूजे के समान दिखता है इसलिए इसका नाम खरबूजा महल रखा गया, ठीक है। ये याद रखिएगा, एक बार पढ़ लीजिए बस, काम हो जाएगा आपका। तो इतने सारे महल हम लोगों ने देखे, I think आप लोगों ने समझ लिया होगा। ये बहुत महत्वपूर्ण था, टेबल फॉर्म में आपको दिया गया, बड़ी मुश्किल से बड़ी मेहनत से कंटेंट निकाल के एक साथ आपको टेबल फॉर्म में दे दिया, जिससे आप एक बार पढ़ोगे चीजें याद हो जाएंगी। ये पढ़ के ही जाना है, एक दो बार इसको पढ़ो, इस वीडियो को दस मिनट का वीडियो है, दो तीन बार देख लोगे तो चीजें याद हो जाएंगी। दो से तीन बार देखिए याद हो जाएगा। दोनों वीडियो से अगर दो नंबर पक्के हैं तो फिर क्या जा रहा है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगेगा, पसंद आएगा तो लाइक जरूर करें, कमेंट करिए। और आने वाली जो भर्तियां हैं, जैसे कि हम लोग कांस्टेबल की भर्ती आएगी, एसआई की भर्ती आएगी, अगर आप चाहते हैं कि इनका आपको डिटेल एक कोर्स अवेलेबल कराएं हम लोग, तो आप कमेंट करिए, तो हम जल्द से जल्द इसका एक कोर्स भी लॉन्च करेंगे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.